वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online readers में। आज हम प्रॉफिट लॉस के कुछ सवाल को देखेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि एक दुकानदार किसी वस्तु को सात सौ रुपये में बेचता है तथा उसे सोलह सही दो बट्टा तीन प्रतिशत का लाभ होता है, तो क्रय मूल्य क्या होगा? सोलह सही दो बट्टा तीन प्रतिशत का मतलब होता है एक बट्टा छः, मतलब उसे लाभ हुआ, लाभ जो होता है क्रय मूल्य पर होता है, तो मतलब सीपी और एसपी का रेशियो अगर हम देखते हैं तो सीपी मेरा छः हो जाएगा। अगर लाभ हुआ है एक, ये लाभ हो गया एक, तो एसपी सात हो गया, मतलब और बेचता है वस्तु को सात सौ रुपये में बेचता है, तो मतलब एसपी सात है, सात जो है सात सौ के बराबर है और इसलिए कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगा, छः सौ हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा कि एक दुकानदार किसी वस्तु को छः सौ रुपये में बेचता है तथा एक दुकानदार किसी वस्तु को छः सौ रुपये में बेचता है तथा उसे चौदह सही दो बट्टा सात प्रतिशत की हानि होती है, तो क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो क्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए कहता है तो चौदह सही दो बट्टा सात प्रतिशत का मतलब होता है एक बट्टा सात, एक बट्टा सात होता है और उसे हानि होती है। तो एसपी जो हुआ मेरा, S CP ratio SP अगर हम देखते हैं, सीपी रेशियो एसपी अगर हम देखते हैं तो सेवन हो गया सीपी, और हानि हुआ है, हानि हुआ है तो ये एक जो है हानि हुआ है तो ये हो जाएगा छः, और छः सौ रुपये में बेच रहा है तो ये हो गया छः से, और ये इसलिए कॉस्ट प्राइस मेरा हो जाएगा सात सौ रुपया। नेक्स्ट है दोस्तों, कहता है एक दुकानदार अपने सामान को 20% लाभ पर बेचता है। 20% मतलब हुआ वन बाय फाइव, बीस प्रतिशत का मतलब हुआ वन बाय फाइव और लाभ पर बेचता है तो विक्रय मूल्य पर लाभ क्या क्या होगा? तो सीपी रेशियो एसपी मेरा हो जाएगा, ये कॉस्ट प्राइस फाइव हो गया तो एसपी मेरा क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब ये एक रुपया लाभ हुआ है पाँच रुपया पर, तो लाभ हमारा जो है सो विक्रय मूल्य पर क्या हो जाएगा, तो नीचे हम लिखेंगे एसपी और ऊपर मेरा लाभ हो जाएगा, तो एक बट्टा छः हुआ। एक बट्टा छः को अगर हम प्रतिशत में बदलते हैं तो एक सौ से गुना करेंगे और जब एक सौ से गुना करेंगे तो मेरा प्रतिशत में बदल कर आ जाएगा सोलह सही दो बट्टा तीन प्रतिशत। ये मेरा विक्रय मूल्य पर लाभ हुआ। नेक्स्ट है दोस्तों, एक दुकानदार को विक्रय मूल्य पर बारह पूर्णांक एक बट्टा दो प्रतिशत का लाभ होता है तो उसका लाभ प्रतिशत ऑन कॉस्ट प्राइस क्या होगा? कॉस्ट प्राइस पर लाभ प्रतिशत पूछता है और ये विक्रय मूल्य पर लाभ प्रतिशत है। तो बारह सही एक बट्टा दो प्रतिशत का मतलब होता है एक बट्टा आठ और ये विक्रय मूल्य हो गया। तो सीपी रेशियो एसपी निकालेंगे तो ये विक्रय मूल्य हो गया और लाभ मिला है तो मतलब लाभ मिला है, एक रुपया अधिक में बेचा होगा तो कॉस्ट प्राइस सेवन हो जाएगा। अब बोल रहा है लाभ ऑन कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस पर निकालने के लिए हम लाभ हुआ है एक रुपया और कॉस्ट प्राइस मेरा आया है सात, तो एक बट्टा सात करेंगे और अब इसको परसेंटेज में बदलने के लिए सौ से गुना करेंगे और एक बट्टा सात जो है इसको परसेंट में बदल बदलने पर निकलता है चौदह सही दो बट्टा सात प्रतिशत, ये मेरा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, एक दुकानदार को विक्रय मूल्य पर विक्रय मूल्य पर ग्यारह सही एक बट्टा नौ प्रतिशत की हानि होती है। विक्रय मूल्य पर इतना प्रतिशत की हानि होती है तो उसका क्रय मूल्य पर हानि प्रतिशत क्या होगा? तो ग्यारह सही एक बट्टा नौ प्रतिशत इसका वैल्यू होता है दोस्तों एक बट्टा नौ और इसको हानि हुआ है तो मतलब एक जो है ये हानि हुआ है।
और ये विक्रय मूल्य पर था तो विक्रय मूल्य ये मेरा हो गया एस पी। इसीलिए C P ratio S P का रेशियो जब हम निकालेंगे तो एस पी नौ था और हानि हुआ है एक रुपया, मतलब कम में बेचा है तो कॉस्ट प्राइस मेरा होगा दस रुपया। अब कहता है क्रय मूल्य पर हानि निकालने के लिए, तो हानि हुआ एक रुपया और कॉस्ट प्राइस पर हम निकालेंगे तो दस हो जाएगा। और अब इसका परसेंटेज निकालेंगे तो दस प्रतिशत की हानि हुई क्रय मूल्य पर। ठीक है दोस्तों, आइए अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है कि पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य बारह वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है। इस तरह के हिसाब को हम बनाते हैं। जैसे पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस जो है कि बारह वस्तु के सेलिंग प्राइस के बराबर है, तो कॉस्ट प्राइस बट्टा सेलिंग प्राइस इधर बारह और ये इधर आ जाएगा पंद्रह। अब इसको हम कट करेंगे तो चार तिया बारह और पाँच तिया पंद्रह, ये हो गया। तो हम दुकानदार का लाभ या हानि प्रतिशत पूछ रहा है, तो हम देखते हैं कि कॉस्ट प्राइस जो है चार में आया है और एसपी जो है पाँच में आया है। ठीक है दोस्तों, तो हानि प्रतिशत निकालना नहीं, लाभ लाभ होगा, एक रुपया अधिक में बेच रहा है तो लाभ होगा, इसलिए लाभ हम कैसे निकालेंगे, तो कॉस्ट प्राइस पर जो है सो लाभ निकाला जाता है। तो कॉस्ट प्राइस कितना है, फोर है, और लाभ कितना हुआ है, एक रुपया का लाभ हुआ है, तो इसलिए वन बाय फोर जो है इसको परसेंटेज में बदलेंगे तो पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ है। नेक्स्ट दोस्तों है, अभी तक इतना ही रखते हैं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। हमारे इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।